हिंद। देखते हैं Bihar civil court court reader cum deposition writer के बारे में इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। ऐसे कैंडिडेट जो डिसक्वालीफाई हैं, बाहर हैं, यानी Final Merit से, उनके लिए ये वीडियो है और शुरू से अंत तक वीडियो देखिएगा। आगे हम लोग को क्या करना है, ठीक है। बहुत सारे जो है कैंडिडेट परेशान हैं, मेरे पास मैसेज और कॉल इतना आ रहा है। देखिए आगे क्या करना है इस वीडियो में हम लोग क्लियर समझेंगे, ठीक है। आ, जो भी Disqualified हैं उनका Typing बहुत अच्छा गया है, या जो है उनको Typing में Marks कम दिया गया है, Typing अच्छा करके आए थे उनको जो है ज़्यादा एरर दिखा रहा है, ठीक है। और जो है वो Final Merit लिस्ट से बाहर हैं, सब कुछ अच्छा करते हुए भी। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आगे उन लोग को क्या करना है कि ताकि जो है उनको कुछ जो है न्याय मिल सके, है ना। तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है परेशान हैं, हमें रिक्वेस्ट किए तो उस रिक्वेस्ट पे मैं वीडियो लेकर आया हूँ। और जो है आप लोग को भी साथ देना है इस तरह का, जितना संख्या में साथ दीजिएगा जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा और आप लोग के हित में होगा। तो चलिए देखते हैं Bihar civil court court reader का। यहाँ पे जो है प्रार्थना पत्र है, इस पत्र के माध्यम से जो है आप आ, उस सरकार तक, उस न्यायालय तक जो है आप पहुंचा सकते हैं इस बातों को, और अपना जो भी बात है आप लोगों का वह बात जो है उनके पास तक पहुंचा सकते हैं और आपके विचार में यानी आपके हित में और आपके जो है न्याय के साथ जो कुछ विचार कर सकें, ठीक है, कि हाँ उन्हें जो है सिलेक्शन हमें देनी चाहिए, बाहर किए हैं तो उन्हें हमें किसी तरह जो है फाइनल सिलेक्शन देना है। तो चलिए हम लोग जो है इस बात पे बात करेंगे और जो है देखेंगे क्या आगे करना है। तो ये जो है मेल करना है, ठीक है। आप जो है एक ईमेल आईडी, दो ईमेल आईडी जितने भी है संख्या में, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप सभी करिए, ठीक है। इस डिस्क्रिप्शन और जो है कमेंट बॉक्स में मैं उसका जो है लिंक दे देंगे टेलीग्राम का। टेलीग्राम वही कैंडिडेट को ज्वाइन करना है जो टेलीग्राम का लिंक देंगे, सिर्फ Court Reader का है और उनका रिजल्ट नहीं हुआ है, ठीक है। वही कैंडिडेट उसमें जुड़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में मेल करेंगे। उनके लिए कहाँ मेल करना है, ईमेल आईडी क्या होगा उस ग्रुप में मिल जाएगा पिन किया हुआ, और जो है ये लेटर भी मिल जाएगा। आप जो है उस टेलीग्राम को जुड़िएगा, ठीक है। आ, मेरा ऑफिशियल जो है आ, क्लास का जो चैनल है, है ना, उस चैनल को ज्वाइन ना करते हुए आप उस चैनल को टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा ग्रुप को, ताकि आपको मैसेज करने में आसानी हो, क्योंकि उसमें सारे ईमेल आईडी मिल जाएगा। कहाँ कहाँ करना है तो उसको अच्छे से कॉपी करिएगा, एक एक करके नहीं करना है, एक बार कॉपी करिएगा टोटल कॉपी हो जाएगा। जब आप मेल भेजने जा रहे हैं, मेल एप्लीकेशन जो ईमेल का एप्लीकेशन होता है उस एप्लीकेशन को ओपन करिएगा तो कंपोज पे क्लिक करिएगा, तो उसमें टू में जैसे ही मेल को पेस्ट करिएगा, कॉपी वहाँ से करके पेस्ट करना है, ठीक है। पेस्ट करिएगा तो देख लेना है कि सारे मेल जो है मेरा पेस्ट हो चुका है कि नहीं। ये नहीं कि एक करके पेस्ट आप भेज दीजिएगा, नहीं, जितना उसमें ईमेल है उसको पूरे को पेस्ट करिएगा, ठीक। साथ ही जो है नीचे जो है अटैच करिएगा डॉक्यूमेंट को और अपना जो है रोल नंबर या तो प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा इसको, प्रिंट आउट निकलवा कर अपना नाम, रोल नंबर है ना जो है लिख लीजिएगा, ठीक है। पोस्ट का नाम तो लिखा ही है, अपना रोल नंबर नाम लिखना होगा तो लिख लीजिएगा प्रिंट आउट निकाल कर, ठीक है। तो या जो है अपने अगर मन से सोच रहे हैं कि हम मेल करें तो ये मेल क्या चीज़ है है ना, सारे कुछ इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। ये एक प्रार्थना पत्र है, रिक्वेस्ट है, ठीक है। सब्जेक्ट में आप रिक्वेस्ट भी डाल सकते हैं, ठीक है, DW Court Reader का। तो रिक्वेस्ट है ये है कि बहुत सारे कैंडिडेट का जो है बाहर किया गया है उनको, तो रिक्वेस्ट ये है कि आप जो है उनको सिलेक्शन दिलाइए, क्योंकि कोई भी जो है क्राइटेरिया को फुलफिल करके वो आए हैं, ठीक है। माननीय न्यायालय से हमें यही भी अनुरोध रहेगा, रिक्वेस्ट रहेगा कि आप जो है बच्चे के हित में सोचिए, है ना, उनको बाहर किए हैं, किसी तरह सिलेक्शन दिलाइए, क्योंकि वो जो है कोई जो है आपको नौकरी का मतलब कि छीन नहीं रहे हैं आपसे, वो जो है अपने क्राइटेरिया को फुलफिल किए हैं, उसके आधार पर उनको नौकरी जो है सिलेक्शन आप दिलाइए, क्योंकि वो जो है सारे प्रोसेस को पार करके आए हैं, PT, mains, interview, skill test सारा पार करके आए हैं। फाइनल आप छांट दिए, थोड़ा सा सोचिए बच्चे के हित में, बहुत काफ़ी परेशान है डिप्रेशन में। एक तो तीन से चार महीना वेट किए रिजल्ट का, दो साल वैकेंसी को फॉर्म भर के वेट किए, तैयारी किए और लास्ट में आप यहाँ लाकर छाँट दिए, तो थोड़ा सा सोचिए, न्याय करिए बच्चे के हित में। बहुत काफ़ी जो है फ्रस्ट्रेट में है, बहुत काफ़ी परेशान है, आप सोचिए थोड़ा। तो यहाँ पे जो है सेवा में लिखा हुआ है माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय पटना उच्च न्यायालय, यहाँ विषय लिखा हुआ है court reader cum deposition writer पद इतना में सीट वृद्धि फाइनल रिजल्ट से वंचित रह गए शेष सभी अभ्यर्थियों को प्रतीक्षा यानी वेटिंग लिस्ट सूची में शामिल करने एवं आशु लिपिक एवं court reader cum deposition writer दोनों पदों पर जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं उनके द्वारा Court Reader पद से त्याग पत्र देने के पश्चात रिक्त पदों को प्रत्यक्षरत यानी जो भी वेटिंग लिस्ट है उसमें योग्य अभ्यर्थियों को देने हेतु अनुरोध करने के संबंध में, ठीक है, जो भी प्रतीक्षारत अभ्यर्थी हैं, है ना, उसमें आप शामिल करिए। उसके बाद यहाँ पे है कि महाशय निवेदन पूर्वक कहना है कि मैंने बिहार सिविल कोर्ट पटना के द्वारा आयोजित विज्ञापन संख्या इतना राइटर पद के लिए परीक्षा दिया था, जिसमें मेरे द्वारा प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा एवं साक्षात्कार को सफलतापूर्वक उत्तीर्ण किया। बात सही है, ठीक है, ये बच्चे के हित में सोचना चाहिए। सारा मैसेज आप पढ़ लीजिएगा और इसी को जो है मेल करना, यहाँ प्रतिलिपि में भी लगा हुआ है, इन सभी के पास मिल जाएगा, ठीक है। और जो है आप सीएमओ को जो है गवर्नमेंट बिहार को, गवर्नर को भी टैग करिएगा, यानी राज्यपाल महोदय जो को भी, है ना, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में टैग करके और मेल करिए, आपके हित में सोचा जाए, है ना, आपके हित में जो है ज़रूर आएगा कुछ ना कुछ फीडबैक। ज़्यादा संख्या में मेल करिए और जो है लगातार तीन से चार दिन मेल करते रहिए लगातार, ठीक है। आज से स्टार्ट कर दीजिए और कल से जैसे ही डाक खुलता है पोस्ट ऑफिस डाकघर, तो आप जो है स्पीड पोस्ट भी करना शुरू करिएगा, ठीक है। तो स्पीड पोस्ट और मेल दोनों करिए, है ना। उम्मीद है कि आप लोग से, और ये प्रार्थना पत्र है, रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट करिए, हो सकता है जो सरकार जो है और जो है न्यायालय आप सभी के हित में जो है विचार करे, क्योंकि आप कोई गलत नहीं किए हैं, ठीक है, आपका हक है। तो उम्मीद है कि आप लोग करिएगा, है ना, मेल करिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, और सारे कुछ जो है आपको टेलीग्राम के माध्यम से मिल जाएगा। कोई दिक्कत है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम बिल्कुल आप लोग के सहायता करेंगे, आप लोग के साथ है, ठीक है। जहाँ भी है कोई भी दिक्कत है ज़रूर हम आप लोग के साथ खड़े हैं, क्योंकि आप स्किल टेस्ट देके जो है Typing कोई खिलवाड़ चीज़ नहीं है कि जो है कम समय में जो है अच्छा परफॉर्मेंस कर सके। बहुत अच्छा एक्यूरेसी के साथ बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट किए हुए हैं, अभी भी बाहर है, तो ये ऐसा नहीं करना चाहिए। Notification में सीधा लिखा हुआ है कि नब्बे परसेंट मिनिमम क्वालिफाई, तो आप अस्सी पे लिए हैं तो आप वो बच्चे को भी लीजिए, शामिल करिए, ठीक है। जैसे भी करिए आप उसे जो है सिलेक्शन दिलाइए, है ना। जब आपके पास जो है ज़्यादा कैंडिडेट था तो फिर क्यों अस्सी परसेंट किया, आप उसको पचासी परसेंट भी कर सकते थे, है ना। तो थोड़ा सा सोचिए, बच्चे के हित में माननीय न्यायालय से अनुरोध है, रिक्वेस्ट है, है ना, बच्चे के हित में सोचिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं आगे नेक्स्ट जो भी वीडियो है, और जो है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को भी शेयर करिएगा और सभी लोग अपना मेल करिए, ठीक है। बैठे रहने से कुछ नहीं होगा, कुछ ज़रूर इसके बारे में जो है आवाज़ उठाइए और अपना जो भी है आगे का तैयारी भी करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में मेल करिए, स्पीड पोस्ट भी ज़रूर करिए कल से, ठीक है। उम्मीद है, बहुत बहुत धन्यवाद।